अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह सबको खैरियत से रखे। डियर स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो के अंदर हम लोग CS408 जो है वो लेक्चर नंबर 6 से लेकर लेक्चर नंबर 10 तक जो है वो कवर करेंगे। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हमने लेक्चर नंबर 1 से लेकर लेक्चर नंबर 5 तक CS408 human computer interaction को देखा था। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास आ जाता है कॉग्निटिव साइकोलॉजी। कॉग्निटिव साइकोलॉजी क्या होता है? ये एक्चुअल में स्टडी होती है आपके माइंड की कि आपका माइंड कैसे काम करता है, कैसे सोचता है और कैसे दूसरे के साथ इंटरेक्शन करता है। ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे कंजंक्शन के बारे में बताया गया है। कंजंक्शन किसे कहते हैं कि आपके माइंड के अंदर क्या जा रहा है और आपके माइंड के अंदर क्या निकल रहा है उसमें से, और आप डेली रूटीन पे कौन सी एक्टिविटीज जो अपने माइंड के अंदर कैरी कर रहे हैं। ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे मोड्स ऑफ कंजंक्शन आ गए हैं, एक्सपेरिएंशियल कंजंक्शन और रिफ्लेक्टिव कंजंक्शन। एक्सपेरिएंशियल कंजंक्शन में क्या होता है कि आप एक ऐसी स्टेट के अंदर जाते हैं जब आप कोई अगर कोई चीज़ देखते हैं, ठीक है, आप एक एक्ट देखते हैं, उसके बाद आप उसके ऊपर रिएक्ट करते हैं। ठीक है, जैसे फ़र्ज़ करें जी मैं आपको कहूँ जी आ, आपने एक एक्सीडेंट देखा और then आप उसके बाद क्या रिएक्ट कर रहे हैं। ठीक है, रिफ्लेक्टिव कंजंक्शन। रिफ्लेक्टिव कंजंक्शन के अंदर क्या होता है कि इन्वॉल्व होती हैं थिंकिंग, कंपेयरिंग और डिसीजन मेकिंग। उसकी एग्जांपल के अंदर क्या चीज़ आ जाती है कि आप कोई चीज़ डिज़ाइन कर रहे हैं, कोई चीज़ लर्न कर रहे हैं, कोई डिसीजन कर रहे हैं, ठीक है, दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें हमारे पास यहाँ पे आ जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास आ जाता है जी extending the human information processing model. इसके अंदर हमारे पास डिफरेंट चीज़ें आ जाती हैं। अटेंशन आ जाता है सबसे पहले। ठीक है, अब अटेंशन क्या होता है वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर बताऊंगा कि अटेंशन क्या होता है, क्योंकि वहाँ पे मैंने डिटेल से लिखा हुआ है। उसके बाद यहाँ पे इनकोडिंग, कंपैरिजन, रिस्पॉन्स सिलेक्शन और रिस्पॉन्स एग्जीक्यूशन, चार से यहाँ पे दिए हुए हैं। इनकोडिंग क्या होता है? इनकोडिंग के अंदर हम क्या करते हैं कि इंफॉर्मेशन जो हम ले रहे हैं अटेंशन से वो हम उसको उसको इनकोड कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद इनकोड करने के बाद हम उसको कंपेयर करते हैं अपने माइंड के साथ कि क्या हमारे माइंड के अंदर चीज़ पहले भी हुई थी, अगर हुई थी तो हम उसके साथ कंपेयर करेंगे। रिस्पॉन्स सिलेक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, अब जो आपके सामने को वाकया हुआ है जिसको आप कंपेयर करने जा रहे हो, अगर तो वो फाइंड हो गया तो आप उसकी सिलेक्शन कर लेते हो वहाँ पे, ठीक है, नहीं तो फिर आप रिस्पॉन्स एग्जीक्यूशन के अंदर जाके आप क्या करोगे, अपना जो भी एक्शन होगा वो आप उसको डिलीवर कर लोगे। ठीक है जी, या रिएक्ट कर लोगे, ये समझ लें आप। उसके बाद यहाँ पे गोम्स आ गया कि गोम्स क्या होता है। गोम्स कहते हैं goals, operation method and selection rules को। ये अक्सर एमसीक्यूज आ जाता है तो ये मैं इसलिए हाईलाइट कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे मेथड किस चीज़ को कहते हैं? मेथड हम कहते हैं कि किसी भी चीज़ को स्प्लिट कर दो, एक प्लान को स्प्लिट कर देना। ठीक है, सिलेक्शन हम कहते हैं कंपेयर करने को। उसके बाद मेंटल मॉडल क्या होता है कि refer to the representation people construct in their mind of themselves. उसके बाद यहाँ पे टाइप्स ऑफ मॉडल्स आ गए हैं, कंसेप्चुअल मॉडल और इंटरफेस मेटाफोर, ये इंपॉर्टेंट है दोनों ही, तो इसको भी देख लें।
कहते हैं जी conceptual model, these are the various ways in which system are understood by different people that help the designer to appropriate interfaces. अब इसमें होता क्या है कंसेप्चुअल मॉडल में कि एक सिस्टम यूज़ किया जाता है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं कि डिफरेंट पीपल्स के जो है वो कॉन्सेप्ट कह लें कि कैप्चर करते हैं, जो कि हेल्प करता है डिज़ाइनर को एक चीज़ डिज़ाइन करने में। इंटरफेस मेटाफोर क्या होता है, ये एक जी यू आई होता है जो कि कंसिस्ट करता है एक इलेक्ट्रॉनिक चिप, और उसके थ्रू हम क्या करते हैं, मैच करते हैं यूज़र की रिक्वायरमेंट्स को। उसके बाद ये सारी चीज़ें आप छोड़ दें, आपके लिए कुछ भी नहीं है करने वाला इसमें से। लेक्चर नंबर 7 आ गया है, इनपुट चैनल्स और आउटपुट चैनल्स। इनपुट चैनल में हमारे पास आ जाती है sight, hearing, touch, smell and taste. Output channel में मेरे पास आ जाता है लिम्स, फिंगर्स, आईज और हेड और वोकल सिस्टम। अब विजन क्या होता है, विजन हम कहते हैं एक हाई कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी को with a range of physical and perceptional limitations. ठीक है जी। उसके बाद ये पॉइंट दिए गए कुछ इसके, ये देख लीजिएगा। Human eye vision begin with light, this eye is a mechanism for receiving light and transforming it into electrical energy. Rods are highly sensitive to light and therefore allow us to see under low level of illumination. यानी कि अगर आप लो लाइट के अंदर जाते हैं तो वहाँ पे ये रोड्स आपको देखने में हेल्प करते हैं। कौन सा आगे कौन जो है वो ये भी सेकंड रिसेप्टर होता है आई के अंदर, ये बेसिकली थोड़ा सा लेस सेंसिटिव होता है कि ये टॉलरेट कर सकता है मोर लाइट को। उसके बाद फोविया आ गया है। Fovea is a small area of retina on which image are fixated. Blind spot is also situated at retina. Retina is mainly covered with photoreceptors. उसके बाद नर्व सेल्स आ गए। The retina also has specialized nerve cells called ganglion cell. अब इसमें दो टाइप्स आ जाती हैं, एक एक्स सेल आ जाता है और एक वाई सेल आ जाता है। एक्स सेल जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है for early detection of pattern के, और वाई सेल जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है अर्ली डिटेक्शन ऑफ मूवमेंट के। ठीक है जी। उसके बाद विजुअल परसेप्शन का कंसेप्ट आ जाता है, the ability to perceive our surrounding through the light that enter through in our eye. उसके बाद ये तीन पॉइंट्स आ जाते हैं इसके, कि इसका साइज़ क्या होता है। ठीक है, सबसे पहले ये साइज़ की बात करेगा, उसके बाद उसकी डेप्थ की बात करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ब्राइटनेस का कॉन्सेप्ट आ जाता है। यहाँ पे यही यहीं पे आप कर लेंगे परसीविंग कलर के अंदर इसको। परसीविंग कलर के अंदर मेरे पास तीन चीज़ें आ जाती हैं, ह्यू, इंटेंसिटी और सैचुरेशन। ह्यू क्या होता है? Hue is determined by the spectral wavelength of the light. Blue have shorter wavelength, green medium and red long. यानी कि क्या है कि ब्लू की शॉर्ट वेवलेंथ होती है और ग्रीन मीडियम की थोड़ी सी ज़्यादा होती है। Approximately 150 different hues can be discriminated by the average person. Intensity कहते हैं कि ब्राइटनेस ऑफ लाइट को, और सैचुरेशन कहते हैं कि अमाउंट ऑफ वाइटनेस कितनी है कलर के अंदर। ठीक है जी, ये आपको यहाँ पे दिखाया भी हुआ सर ने एग्जाम्पल में। उसके बाद लेक्चर नंबर 8 आ गई कलर थ्योरी।
Colour theory encompasses a multitude of definition, concept and design application. All the information would fill several encyclopedias. उसके बाद यहाँ पे ये कलर थ्योरी दी गई है। प्राइमरी कलर के अंदर कौन कौन से कलर होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। कहते हैं these are the three pigment colour that can not be mixed और फॉर्म्ड, ठीक है, by an any combination of other colours. अब इसमें कौन कौन से कलर होते हैं ये आपको पता होना चाहिए कि रेड, येलो और ब्लू, ये तीन कलर्स को मिला के आपको प्राइमरी कलर बनता है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सेकेंडरी कलर किन कलर को मिला के बनता है? ग्रीन, ऑरेंज और पर्पल को। टर्टरी कलर किस कलर को मिला के बनता है? Yellow orange, red orange, red purple, blue purple, blue green और येलो ग्रीन। उसके बाद ये कलर हार्मोनी आ गया, इसको बेशक स्किप कर दें। उसके बाद analog colours, analog colours are any three colours which are sided, which are side by side on a twelve part of colour wheel. ये उन्होंने कलर व्हील आपको यहाँ पे दिखाया भी हुआ है। उसके बाद यहाँ पे कंप्लीमेंट्री कलर्स आ गए। Complementary are any two colours, ये आज भी ऑप्शन में आया हुआ था, which are directly opposite to each other such as red and green, red and purple, यानी कि ये ऑपोजिट कलर होते हैं जो बाकी कलर के साथ ऑपोजिट चलते हैं, ठीक है। यानी कि अगर एक वाइट है तो ये उसका उल्टा ब्लैक होगा। उसके बाद यहाँ पे नेचुरल हार्मोनी का कंसेप्ट दिया गया है, तो ये आप इसको बिल्कुल स्किप कर दें, ठीक है जी। और ये कुछ भी नहीं आ गया आपको करने वाला, आप इसको भी स्किप करके आ जाएं। उसके बाद हेयरिंग का कंसेप्ट दिया गया है। The sense of hearing is often considered secondary to sight. उसके बाद प्रोसेसिंग साउंड कैसे किया जाता है, साउंड को प्रोसेस कैसे किया जाता है। सबसे पहले यहाँ पे कंसेप्ट आ जाता है जी पिच का। Pitch is the frequency of the sound. A low frequency produce a low pitch और हाई फ्रीक्वेंसी जब हाई पिच प्रोड्यूस करेगी, यानी कि जो पिच होगी उसी से जब आपके साउंड प्रोड्यूस होता है। अगर तो हाई पिच होगी तो हाई फ्री हाई साउंड प्रोड्यूस होगा, ठीक है, और अगर लो पिच होगी तो लो साउंड प्रोड्यूस होगा। लाउडनेस का कॉन्सेप्ट आ जाता है कि loudness is the amplitude of the sound. उसके बाद यहाँ पे साउंड की करेक्टरिस्टिक्स आ जाती हैं कि ऑडिबल रेंज जो होती है वो साउंड की वो ट्वेंटी हर्ट्ज से लेके पंद्रह किलो हर्ट्ज होती है। Human can human ear can distinguish between change less than one point five hertz. उसके बाद टच का कॉन्सेप्ट आ जाता है कि touch provide us with virtual information about our environment, it tell us when we touch something hot और कोल्ड, यानी कि इसमें हमें पता लग जाता है कि कोई जो चीज़ है जिसको हम टच कर रहे हैं वो हॉट है या कोल्ड है, तो उसके बारे में बात कर रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद आप इसको स्किप कर दें, ये सारी थ्योरी है। उसके बाद ये अटेंशन का कॉन्सेप्ट आ गया अगेन से, बाकी तो मैं खैर आपको करवाया हूँ, ये अटेंशन ही रह गई कि ability of mind to focus one thing at time, कि आपके माइंड के अंदर इतनी एबिलिटी हो कि आप एक चीज़ को एक टाइम पे फोकस कर सको, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ गए, उनको ज़रा पढ़ते हैं। तो models of attention, focus model और डिवाइडेड मॉडल। फोकस मॉडल में क्या होता है, our ability to attend one event. अब इसमें क्या होता है कि वन इवेंट के ऊपर फोकस करना फोकस अटेंशन कहलाता है। डिवाइडेड अटेंशन में ये होता है कि जैसे फ़र्ज कर लें आप एक टाइम में बस चला रहे हैं और साथ में आप किससे बात कर रहे हैं, तो उसको कहते हैं डिवाइड अटेंशन, ठीक है। वॉलंटरी अटेंशन किसे कहते हैं कि when we make a conscious effort to change our attention, जब हम अपनी एफर्ट कर रहे हों अपने माइंड को या अपने अटेंशन को डाइवर्ट करने की, तो ये हमारी वॉलंटरी अटेंशन कहलाती है। इनवॉलंटरी अटेंशन इसे कहते हैं कि जब हम लोग फ़र्ज़ करें इस रूम में बैठे पढ़ रहे हैं और साथ वाले रूम में कोई बच्चा शोर कर रहा है तो हमारा ध्यान जो है वो ऑटोमेटिकली उसकी तरफ जा रहा है, हम चाह तो नहीं रहे उसकी तरफ लेकिन जाए, लेकिन वो ऑटोमेटिकली जा रहा है ध्यान हमारा उधर, तो ये हमारे पास इनवॉलंटरी अटेंशन कहलाता है। उसके बाद यहाँ पर स्ट्रक्चर्ड इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो इसको एक बार आप पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, खैर ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। उसके बाद मेमोरी कॉन्सेप्ट आ गया है कि indeed much of our daily life activities rely on memory, कि आप जितनी भी डेली लाइफ के अंदर एक्टिविटीज़ करते हैं वो सारी सारी ज़ाहिर है कहीं ना कहीं जाके स्टोर तो होती है ना, वो कहाँ स्टोर होती है, वो आपकी मेमोरी के अंदर स्टोर होती हैं जाके, ठीक है। तो ये मेमोरी मॉडल के अंदर वो सारी सारी चीज़ें पढ़ेंगे। Memory model, it is generally agreed that there are three types of memory. कहते हैं कि जनरली तीन तरह की मेमोरीज होती हैं आपकी, एक function sensory buffers, short term memory और working memory and long term memory. It is also called multi store model of memory. अब जो सेंसरी स्टोर होती है ना, ये रैम की तरह होती है, जैसे आपके कंप्यूटर की रैम होती है ना, वो जैसे ही कंप्यूटर रिस्टार्ट होता है तो वॉश हो जाती है, बिल्कुल इसी तरह ये सेंसरी स्टोर जो होती है ये बिल्कुल फ्यू सेकंड्स के लिए होती है आपके माइंड के अंदर, उसके बाद ये इरेज हो जाती है। शॉर्ट टर्म मेमोरी जो होती है ये भी बिल्कुल शॉर्ट टाइम के लिए होती है, ठीक है। और ये परमानेंट लॉन्ग टर्म मेमोरी जो होती है ये आपके long term memory, long term के लिए होती है, ठीक है। लाइक फ़र्ज़ करें आपकी कुछ मेमोरीज ऐसी होती हैं जो आपको हमेशा याद रहती हैं, जैसे मैं आपसे कहूँ कि आपने पिछले साल आ, इस डेट को यानी कि आज दो डेट को क्या खाया था, तो ज़ाहिर आपको नहीं याद होगा। लेकिन अगर मैं आपको यही कहूँ कि अगर आपको कोई इवेंट हुआ था पिछले साल फलां डेट को तो आपको याद होगा, या मैं आपको ये पूछूँ कि आपने उस दिन क्या पहना तो आपको बड़ा याद होगा क्योंकि वो एक इवेंट था। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो हमें लॉन्ग टर्म याद रहती हैं। उसके बाद यहाँ पे लॉन्ग टर्म मेमोरी की कुछ दो टाइप्स दी गई हैं, एक एपिसोड, एपिसोडिक मेमोरी और एक सिमेंटिक मेमोरी। एपिसोडिक मेमोरी ऐसी मेमोरी होती है जिसके अंदर हमारा जो डाटा होता है मेमोरी का वो एपिसोड यानी कि सीरियल की फॉर्म में स्टोर हो रहा होता है। और सिमेंटिक मेमोरी वो एक स्ट्रक्चर हो रहा होता है रिकॉर्ड की फॉर्म में, कंसेप्ट की फॉर्म में, स्किल्स की फॉर्म में जो हम लोगों ने सीखी। उसके बाद यहाँ पे लेक्चर नंबर टेन आ गया हमारे पास प्रोसीजरल। प्रोसीजर में क्या होता है कि हम प्रोसीजर में हम देखते हैं कि हमने ये चीज़ कैसे करनी है, यानी कि how to use a computer based application, हमने ये चीज़ कैसे करनी है। डिक्लेरेटिव में क्या होता है, डिक्लेरेटिव में हम क्या करते हैं, फाइंड करते हैं फैक्ट किसी भी चीज़ के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास आगे डायना लिंकिंग का कंसेप्ट आ गया है। The process of linking and manipulating multimedia representation at the interface is called dynalinking. यानी कि आपने अक्सर देखा होगा ये प्रोजेक्टर वगैरह नहीं हम यूज़ करते कि हम मल्टीमीडिया को लिंक करते हैं, ठीक है, अपने लैपटॉप के साथ, और वहाँ पे हम क्या करते हैं कि इंटरफेस के ऊपर बच्चों को प्रोजेक्टर के थ्रू हम लोग चीज़ें पढ़ा रहे होते हैं जो उनके लिए बहुत ईजी होती हैं लर्न करना, ठीक है, उसे हम डायनालिंकिंग कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे रीडिंग, स्पीकिंग एंड लिसनिंग आ गई, आज ये थ्री फॉर्म्स होती हैं बेटा लैंग्वेज प्रोसेसिंग की, और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Writing language is permanent while listening is transient, ये भी आप जहन में रखिएगा, ये समटाइम एमसीक्यूज आ जाता है। रीडिंग जो होती है वो क्विकर होती है देन स्पीकिंग और लिसनिंग के, as written text can be rapidly scanned in way not possible when listening to serially presented spoken words. ये बिल्कुल रहने देखा है। Listening require less cognitive effort than reading और स्पीकिंग। जो आपकी लिसनिंग होती है वो रिक्वायर करती है less effort as compare to अगर उसको कंपेयर किया जाए रीडिंग के साथ या स्पीकिंग के साथ। Children specially often prefer to listen to narratives provided in multimedia और web based learning material than to read equivalent text online. Writing language tend to grammatical while spoken language is often ungrammatical. कहते हैं कि जो लिसनिंग होती है वो रिक्वायर करती है लेस एफर्ट। उसके बाद चिल्ड्रन जो होते हैं स्पेशली प्रेफर करते हैं कुछ चीज़ सुनना एज कंपेयर टू कि उनको हम कहें कि आप वो टेक्स्ट ऑनलाइन जो है ना वो उसको लिखें। राइटिंग लैंग्वेज जो होती है उसमें आप लोग जब कोई भी चीज़ राइटिंग करते हैं तो आपको ग्रामेटिकल चीज़ों का भी ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। यही बिल्कुल सेम चीज़ हमारे पास स्पोकन लैंग्वेज में भी आती है कि जब हम स्पोक करते हैं तब भी हमें इन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। There are marked difference difference between people in their ability to use language. तो ये भी लाइन आप एक बार देख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे speech recognition system that allow user to provide instruction via ये स्पोकन कमांड्स। अब यहाँ पे देखें जो स्पीच रिकॉग्निशन होती है उसमें ये होता है कि हम लोग स्पीच के थ्रू भी जो है वो डाटा इंटर कर सकते हैं। रीजनिंग का कंसेप्ट आ गया, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। रीजनिंग रीजनिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसके ज़रिए हम अपना जो नॉलेज होता है उसको ड्रा करते हैं, उसका जो कंक्लूजन होता है किसी भी डोमेन के ऊपर, किसी भी इंटरेस्ट के ऊपर, हम वो यहाँ पे उसका नतीजा जो है वो यहाँ पे लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो उसमें डिफरेंट यहाँ पे रीजनिंग आ जाती है। अब अब ये अलग अलग तरह की रीजनिंग होती है, एक डिडक्टिव रीजनिंग होती है, कंडक्टिव होती है और एक अबडक्टिव होती है, ठीक है। डिडक्टिव में क्या होता है कि हम कंडीशन की बात करते हैं, ठीक है। जैसे मैं कहूँ कि if it is raining then the ground is dry, कि अगर तो रेन होगी तो हमारे पास जो ग्राउंड है वो ड्राई नहीं होगा। It is Friday then she will go to work, अगर फ्राइडे होगा तो वो वर्क पे जाएगा, यानी कि कंडीशन होती है, drive the logical necessary conclusion. उसके बाद इंडक्टिव रीजनिंग में क्या आ जाता है, inductive reasoning generalizing from cases we have seen to infer information about case we have not seen. For example, if every elephant we have see, ever seen has a trunk, we infer that elephant have trunks. Of course, this inference is unreliable and cannot be proved to be true. अब ये इसमें होता क्या है, मैं आपको सादा अल्फाज में बता देता हूँ। इसमें इंडक्टिव रीजनिंग में होता ये है कि देखें आप जनरलाइज की बात करते हैं, फ़र्ज़ करें आपने अगर एक एलिफेंट देखा है ना, तो आप उसी के बेस के ऊपर हर एक एलिफेंट का अंदाज़ा लगा लेते हैं कि उसके भाई कितनी टांगें हैं, उसकी शेप क्या है, उसका साइज़ क्या है, ठीक है। बेशक आपने बाकी सारों को ना देखा लेकिन आप अंदाज़ा लगा लेते हो एक जनरल से ही। अब्डक्टिव रीजनिंग में क्या होता है, अब्डक्टिव रीजनिंग में आप फैक्ट को देखते हो, उसके बाद आप एक्शन परफॉर्म करते हो, ठीक है जी। प्रॉब्लम सॉल्विंग, ये एक प्रोसेस होता है जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। उसके बाद गेस्टाल्ट थ्योरी आ जाती है। गेस्टाल्ट थ्योरी में हम अपना एग्जिस्टिंग नॉलेज यूज़ करते हैं जो हमारे माइंड के अंदर है और हम किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। उसके बाद प्रॉब्लम स्पेस थ्योरी का कॉन्सेप्ट आ जाता है। इसके अंदर हम इनिशियल स्टेट से लेकर अपने गोल स्टेट तक जाते हैं इस थ्योरी के अंदर, ठीक है। उसके बाद हमारे लिए आ जाती है एनालॉग थ्योरी। एनालॉग थ्योरी के अंदर हम अपनी प्रॉब्लम को डिवाइड करते हैं सब ग्रुप्स के अंदर, उसके बाद हम अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। उसके बाद स्किल एक्विजिशन आ जाता है। इसके अंदर हम लोग इनिशियल स्टेट से लेकर एक्सपर्ट स्टेट तक जाते हैं कि हमने ये चीज़ फलां स्टेट तक सीखनी है, ठीक है जी। सो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोगों ने ये दस लेक्चर कवर कर लिए हैं और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई कि फिर भी कोई ज़हन में क्यूरी हो, कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछेगा। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।